नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तेकिराच योटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेटमी 9A पर DPI सेटिंग कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको DPI सेटिंग करना है तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें मैं आपको शो करके बताऊंगा सेटिंग कहाँ पर है ठीक है आपको क्या क्या करना होगा DPI सेटिंग के लिए तो वो सब कुछ जानने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देख देना है तब जाके आपको समझ में आएगा कि DPI सेटिंग को यूज कैसे करने कहा पर जाके आपको करना होगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के वह शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखाए तो सब्सक्राइब कर करते हैं सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना होगा अगर दोस्तों आपको DPI सेटिंग करना है तो जोस्तों जाएए अपने सेटिंग के अंदर पर तो दोस्तों लोग सर्च करते हैं फ्री फायर का लेकिन दोस्तों अभी मेरे जो फोन है उसमें फ्री फायर के लिए ठीक है free fire यहापर में use नहीं करता हो तो दोस्तो dpi setting जो है phone के अंदर पे भी होता है free fire के game पर भी होते हैं तो दोस्तो आज हम बात करें phone के dpi setting के बारे में ठीक है तो सबसे पहले आपको जाना है about phone पे यहाँ MIUI वर्जिन जो दिखाई देरा उसमें आपको साथ बार क्लिक करना है और आपको यहाँ पर शो करेगा You are now a developer तो जब आपको यह चीज़ शो करेगा additional setting पर जाके नीचे जाके आपका developer option open कर ले उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे जाना है यहाँ पर तो नीचे पर जाके दोस्तों आपको मिलेगा smallest white option यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी जो मेरा option है वो set किया हुआ है 392 DP के अंदर पे तो अगर आपको set करना इसको तो यहाँ पर tap करे इसको delete करे और दोस्तों आप यहाँ पर reset कर सकते हैं ठीक है तो फिलाल तो दोस्तों यहाँ पर अभी में में इसको set करने वाला नहीं हूँ ठीक है तो इसके वाज़े से यहाँ पर changes आपको करना होगा तो अगर आपको पता है कैसे कैसे करते हैं आपके DPI सेटिंग को तो आप यहाँ पर फोलो कर लिजेगा ठीक है तो दोस्तों मैं सोच रहा हो कि DPI के अंदर पर एक complete video tutorial बनाया जाए तो दोस्तों अगर आपको भी चाहिए उसके अंदर पर एक complete tutorial तो दोस्तों आप हमें जादा सा जादा comment करके बता दीजिए ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों यह होगा आपका DPI सेटिंग तो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं ठीक है बिना किसी दिक्कट के आप जाए DPI सेटिंग को reset करके यूज़ कीजिए तो आज की इस वीडियो पर बस इतना ही वीडियो सब्सक्राइब करके जाए तेंक्स वर राचिंग